Hello friends, this is Sunita and welcome to my channel. And today we are going to discuss about the uh, NVS TGT exam review. NVS का TGT का एग्ज़ाम था और इंग्लिश का मैं रिव्यू दे रही हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि करंट अफेयर्स के टेन क्वेश्चंस आए हुए थे और रीजनिंग के टेन क्वेश्चंस थे, आईसीटी से ten questions and teaching methodology से टेन टेन क्वेश्चंस आए हुए थे। और करंट अफेयर्स की हम बात कर लें तो कुछ इस तरह के क्वेश्चन थे कि दो हज़ार इक्कीस का नोबेल प्राइज़ किसे मिला, भाला फेंक में रजत पुरस्कार किसे प्राप्त किया, विश्वविद्यालय की रैंकिंग दी हुई थी जिसको कि मैच करना था, अनुच्छेद बारह बारह क्या है, हमारी धरोहर क्या है, कनूरी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है जो एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है लेकिन ऐसे ही रिलेटेड कुछ क्वेश्चन थे था। और हम अब बात करते थे रीजनिंग की, तो रीजनिंग में आया हुआ था रीजनिंग के टेन क्वेश्चन से तो बहुत ही मतलब मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन थे। मिसिंग लेटर्स वन नंबर्स का आया था, मिसिंग नंबर्स से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, डायरेक्शन से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, स्टेटमेंट के दो से लगभग तीन क्वेश्चन थे और सिटिंग अरेंजमेंट का लगभग एक ही क्वेश्चन था। और इस तरीके से दस क्वेश्चन थे। आईसीटी में भी क्वेश्चन का लेवल मॉडरेट था, बहुत ज़्यादा टफ नहीं था। तो इसमें आउटपुट इनपुट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस थे और H T T P S में एस का क्या मतलब है, ये एक क्वेश्चन आया था। सी पी यू की सी पी सी पी यू की फुल फॉर्म भी पूछी हुई थी और कुकीज़ वगैरह क्या होती है, इंटरनेट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आए हुए थे। अब हम देखते हैं टीचिंग मेथोडोलॉजी में क्या क्या क्वेश्चन आए हुए थे। तो इसमें थे लगभग समझ लीजिए आपकी एन ई पी से एक क्वेश्चन आया हुआ था, एन ई पी से एन ई पी से एक क्वेश्चन था, फिर मोटिवेशन से रिलेटेड एक क्वेश्चन, फिर डिसेबल्ड चाइल्ड से रिलेटेड फिर कुछ स्टेटमेंट दिए हुए थे कि टीचर्स को कैसे काम करना चाहिए, किस परिस्थितियों में, सिचुएशनल बेस्ड क्वेश्चंस थे एंड अचीवमेंट टेस्ट से रिलेटेड क्वेश्चन थे टीचिंग मेथोडोलॉजी में। ठीक, अब हम आते हैं <coughs> इंग्लिश के एट्टी इंग्लिश में एट्टी क्वेश्चंस का जो पेपर था उसमें देखते हैं हम क्या क्या आया था। देखिए नरेशन के लगभग फाइव से सिक्स क्वेश्चन के कुछ अराउंड क्वेश्चन आए थे। वॉइस में भी फाइव से सेवन क्वेश्चन आए थे एंड वोकैबुलरी तो लगभग फाइव क्वेश्चन की आई हुई थी। और पैराग्राफ रीडिंग, पैराग्राफ पे लगभग बीस क्वेश्चन है जिसमें कि तीन पैरा आया हुआ था। इसमें पैरा वाला पार्ट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसमें सबसे ज़्यादा नंबर्स पैरा में है एंड लिटरेचर में ट्वेंटी क्वेश्चंस के क्वेश्चन आए। तो प्रीपोजिशन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है क्योंकि इसमें लगभग आठ से दस क्वेश्चन आए हुए थे। इस तरीके से पूरे एट्टी क्वेश्चंस थे और पैराग्राफ को ज़्यादा तैयार करना ज़रूरी हो जाता है इसमें, क्योंकि इसमें क्वेश्चन का क्राइटेरिया बहुत बड़ा है। और वन वर्ड सब्सटीट्यूशन से लगभग फाइव क्वेश्चंस थे। एंड अब हम बात कर लेते हैं जो सिक्स पार्ट है इसका टीजीटी एग्ज़ाम का, जिसमें कि लैंग्वेज टेस्ट है हिंदी हिंदी और इंग्लिश। रीजनल लैंग्वेज हिंदी है और हिंदी इंग्लिश का तो पेपर ही होता है तो इसमें थर्टी क्वेश्चंस थे। तो इन थर्टी क्वेश्चन में हिंदी में एक पैरा था, इंग्लिश में एक पैरा था और रीजनल लैंग्वेज में एक पैरा, इसमें भी तीन पैरा थे। लगभग समझ लीजिए आपकी छः पैरा पूरे टोटल पेपर में छः पैरा है तो बल्कि ये क्वालिफाइंग पेपर है, जो लैंग्वेज टेस्ट है वो क्वालिफाइंग पेपर है। फिर भी हमें इसमें पैरा तीन पैरा आए हुए थे और इसमें ग्रामर से रिलेटेड, हिंदी से लगभग रिलेटेड मुहावरे, संधि, विलोम शब्द, पर्यायवाची आदि चीज़ें आई हुई थी। और इंग्लिश में एक पैराग्राफ, फिर क्वेश्चंस ग्रामर बेस्ड क्वेश्चन थे, मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस थे, बहुत ज़्यादा टफ भी नहीं थे, इजी भी नहीं थे, इस तरीके के क्वेश्चन था। सो दैट अब जिनका पेपर आगे वो ध्यान दें और अपनी तैयारी को अच्छी करके जाएं। और ठीक, थैंक यू सो मच, आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you.